इन्टाक्टिक आपर स्टडी कर रहे अमेरिका और बिटिन के वेग्यानिकों ने दावा किया है कि वहाँ एक बहुत बड़े ग्लेशियर में समंदर का गरम पानी घुज गया है और अब वो ग्लेशियर जिस स्पीड से पिखल रहा है उस हिसाब से वो पूरी दुनिया को ले डूबेगा वेग्यानिकों को डर है कि उस ग्लेशियर के पिखलने से समुद्र का जलस्तर ग्यारा फीट से भी ज्यादा बढ़ सकता है 11 फीट ग्लोबल वामिंग की वज़े से अब तक समंदर में पानी बढ़ने की बात इंचों में हो रही थी लेकिन अब मामला फीट में जा पहुचा है ये दावा बहुत डरावना है अगर ऐसा हुआ तो इनसानों का वजूद ही खत्म हो जाएगा क्योंकि 11 फीट बहुत ज़ादा उचाई होती है इनसान की हाइट ही इतनी नहीं होती और मकानों की सीलिंग भी अमोमन 10 फीट उची ही बनाई जाती है ऐसे में अगर सबंदर का पानी ही 11 फीट तक बढ़ गया तो उसके आसपास बसे इलाके तो जल समाधी ले लेंगे मतलब इनसानों का भी वही हश्र होगा जो सदियों पहले डाइनासौरों को हुआ था लेकिन इनसान डूप कर खत्म होगा अमेरिका और बिटन के वेग्यानिकों ने अन्टाक्टिका के जिस गलेशिर पर स्टडी करके ये रिपोर्ट पेश की है वो कोई मामूली गलेशिर नहीं है उसे दूम्सडे गलेशिर का जाता है यानि क्यामत लाने वाला glacier क्यूकि अगर ये glacier पिगला तो ये दुनिया भी नहीं बचेगी क्यामत लाने वाला ये glacier साइज में आंध प्रुदेश से भी बड़ा है अब अगर इतना बड़ा glacier पिगलेगा तो उसका पानी तो तबाही लाए गई वेग्यानिकों ने पाया कि समंदर का तेजी से गरम हो रहा पानी इस ग्लेशियर के कई वीक स्पॉट में घुश चुका है इस वज़े से ये ग्लेशियर खत्म होने की कगार पर पहुंच चुका है जिसका मतलब एक ही है कि दुनिया के ज्यादा दिन नहीं बचे हैं क्योंकि आनुमानी है कि क्यामत लाने